उमरिया के बीरसिंहपुर पाली स्थित विश्वकर्मा मोहल्ले में भारी बारिश की वजह से एक मकान की दीवार अचानक ढह गई, जिसकी चपेट में एक महिला आ गई। इस दौरान आसपास मौजूद लोगों ने उक्त महिला को उपचार के लिए पाली सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया। इसको लेकर जब उक्त घर के मालिक से बात की गई तो उन्होंने बताया कि पिछले चार दिनों से हो रही बारिश की वजह से उनके घर की दीवार गिर गई। उन्होंने बताया कि पिछले साल भी बारिश की वजह से उनके घर की दीवार गिर गई थी, जिसकी सूचना उन्होंने कई अधिकारियों को दी थी, लेकिन कोई अधिकारी इसका निरीक्षण करने नहीं आया। ऐसा ही कुछ इस बारिश में भी हुआ, जिसकी चपेट में उनका बेटा और उनकी पत्नी आ गई, जिन्हें देखने अभी तक कोई जिम्मेदार अधिकारी नहीं आया है।
क्या घटना घटी है आपके घर में आज?
घटना ये घटी सर कि विगत चार दिनों से बरसात के कारण मेरा घर जो है आज ढह गया। इसकी सूचना जो है मैं पूर्व पिछले साल भी मेरी एक दीवार गिर गई थी सर, तो उसकी भी सूचना दी थी मैंने, तो आज तक न कोई पटवारी आया था न कोई भी अधिकारी आया। आज उसी का परिणाम है, ये हम लोगों के ऊपर जो है दीवार पूरी गिर गई।
अच्छा, ये इसके चपेट में कौन आया? किसी को कोई
जी मेरा बड़ा वाला लड़का है और मेरी मिसेज आई, जिस उसके कमर में और इधर पसली में जो है पूरा दीवार गिरी और उसी में जर्क है।
तो उनके इलाज के लिए भी कोई अधिकारी सामने आया?
इला अभी तक तो कोई नहीं आया था।
सरकारी हॉस्पिटल ले गए थे तो उधर रिफायर कर दिए।
हाँ, सरकारी हॉस्पिटल ले गए थे तो वहाँ भी कुछ नहीं हुआ। अब शहडोल लेके जा रहा हूँ सर।
आवास के लिए आपको क्या कहा गया जब जब कभी आप जाते थे तो?
आवास के लिए ये बोल बोला जा रहा है कि दो, दो चार छः आठ दस दिन में आपके खाते में वो कर दिया जाएगा। अभी तक कोई ये भी नहीं बोल रहा था कि आपका पास हो गया है कि नहीं हुआ है, और जबकि सर सबका हो गया है। मैं ही एक तो बड़ा आदमी हूँ जो कि मेरा कुछ नहीं हुआ अभी तक। और अरे बहुत
कब कब दिया था आपने आवेदन?
दो तीन बार फार्म भर दिए।
बहुत दिन से, कम से कम छः महीना, साल भर पहले, साल दो साल पहले से दिया हूँ सर।
आप ही के साथ ऐसे सौतेला व्यवहार क्यों किया जा रहा है?
जी क्या मालूम सर हो गया। यहाँ का अब क्या बोलूँ, बोलूँगा तो बुराई ज़्यादा हो जाएगी।
क्या वार्ड पार्षद यहाँ पर वार्ड पार्षद आए थे?
यहाँ पार्षद को तो फुर्सत ही नहीं देखने का।
वार्ड पार्षद मौके पे नहीं आए?
हाँ बिल्कुल नहीं।
पार्षद अभी तक देखने भी नहीं आए हैं।